नमस्कार दोस्तों, हमारे यूटूब नानिकना मशिनरी, सुखराज मशिनरी, अनमोल मशिनरी, गुर्किर्याद मशिनरी में आपका बहुत-बहुत सवागत आए दोस्तों, जे मैं आपको हर रोज नए नए वीडियो में जो बीजनरी, नए नए बीजनरी के बारे हम जानकरी देते रहते हैं आप मारी वीडियो शुरू से लेके अन तक देखे करो, फिर उसमें बहुत सारी आपको जानकरी मिल जाएगी आज मैं आपको जो सक्रियो मेकिंग मशीन है, जिफसन सक्रियो, पी ओपी चैनल, जो पी ओपी चैनल में सक्रियो लगते हैं और हर जगा लकडी में लगते हैं, बहुत सरे गर में, हर गर में, हर जगा पे इसकी जरूरत है यह मैं सक्रूव के बारे जो मशीन है कौन कौन सी मशीन लगेगी इसमें उसके बारे में आपको पूरी जानकरी कैसा रॉम्टी लगेगा क्या कैची लगेगी कैसे बनेगा कैसे इसमें मार्किट में सेल होएगा क्या प्रॉपट आएगा वो पूरी की पूरी में आपको जानकरी दूँगा लेकने जे वीडियो पूरी देखो के तो फिर ही आपको जानकरी का नौलई मिलेगी आपको पूरी ये दोस्तों मारी जो फैक्टरी है जे फैक्टरी है मारी हम एक्सपोर्ट भी करते हैं exporter भी है महारा बहुत सारी कंट्री में 20-25 कंट्री में मारी मिशीने export भी होती है और जब पूरी all over इंडिया में मारी मिशीने supply होती है मैं आपको इन मिशीनों के बारे में बता रहा हूं जो मारी factory है यह अमरी सर पंजाब जहां पर यह golden temple है famous है बहुत जहां यह golden temple तेख सकते हैं। 52 plot number है हमारी location जो है factory की पूरी website में आप बार से view जो है देख सकते हैं उसमें यह मारी जो video जैसे बना रहे हैं यह मारा office है यह देखिए मैं आपको जो पूरी जानकरी मारे पास बहुत type की हर type की machinery है wire के related हर type की मारे पास machine है लेकिन उसमें मैं आज पर related भी हर टाइम का machinery है मारा wire के related जैसे कोई J-O को अगया सरीया बेंड करने वाली को machine है कोईसे ऐसा है जहां wider machine है इसका राम टील बनाने वाली जो screw वाली है और सरीया बनने वाली जो तार बनती है ठारान नुबर बीस नुबर हो भी है machine मैं आज आपको लेकर ज्यादा screw making machine का अभी पूरी detail आपको जो मैं बोला है कि इसका पूरी की पूरी जानकरी आपको दे दूगा जैसे यह देखो यह screw जो पड़े हुए है hard type का screw है छोटा बड़ा जैसे कोई भी किसी type का head यह देखिए यह चोटा अधी इंची पूरी इंची है इसका जे जिफसन स्क्रीव बोलते है इसमें four head screw driver इसमें पीशे लग जाता है four head four head screw है जे जिफसन स्क्रीव बोलते है इसका जे देखिए पूरा अंदर से कितनी बड़िया finish है यह मारी machine में जे बनता है जे स्क्रीव बनता है कितनी बड़िया finish है पूरी गलाई है इसकी चूड़ी देखो thread कितनी बड़िया चूड़ी है आगे नोग बिल्कुल तिखी है बिल्कुल हाथ लगाओगे हाथ में लगता जा रही है इतनी तिखी है चूड़ी जो इसकी स्क्रीव की thread है चूड़ी है बहुत देखो मला हाइ स्पीड है मला डबल चूड़ी आ रही है जैसी डाई लगाओगे वैसी चूड़ी डल जाती है इसमें आधी इंची, एक इंची, दो इंची, तीन इंची, च्यार इंची कोई भी स्क्रीव बना सकते हो चोटी बड़ी मिशीन ले सकते हो जैसे जे जिफसन स्क्रीव में जो मिशीने लगती है पांच एमेम टू, पचास एमेम एक मिशीन लगती है हैडर लगेगा, एक रोल थ्रेड लगेगी एक पॉल्चिंग दम में ग्रेंडर लगेगी और एक इसमें जो इसको थोड़ा सा हीट करके बलैक करते है वो भी एक टंप्रेचर कंट्रोलर वो भी मारे पास होती है उसमें थोड़ा हीट होएगा कीट होने के बास उसमें एक आगे ऑईल होता है काटिंग आउल उसमें थोड़ा पानी डालते है उसमें डाल दोगे तो हीट भी हो जाता है और बलैक भी हो जाता है हाड भी हो जाता थोड़ा से और इसमें जो जो मशीने है एक तो दो इंची मशीन हो गया दो इंची तक स्क्रीव बना है ये 5 mm वाली में ही सारे बन जाते हैं स्क्रियू क्योंकि स्क्रियू जो हता है इसका डायमेटर को डाई एमेम होता है को तीन एमेम होता है जैसे जे 1.5 इंची तक जो है 2 इंची तक आता है जैसे जे 2 से बड़ा है डाई है तीन इंची स्क्रियू है वह तीनम हाता है लेकर 5 mm जौ वाली वाली मिशीनrated उसमें बन जाते हैं इसमें बड़ि तीनीची वाला पनाना है वह तो फिर इसमें जी ऊफिरी तीनीची वाला हेटर लेना पड़ेगा पांच अमम भाए तीनीची वो मलब श्पेशल एक एटर होता है वो बन जाता है और उसमें रोल थ्रेड लगेगी एक और एक पॉल्चिंग दा में ग्रेंडर वो भी बाकी सिस्टम जो है उसको हाड करने वाला तो उसको ब्लैक करने वाला वो आगे लगे गा एक और बाकी इसका सेटप जो है मारे पास पूरा का पूरा मिल जाता है इसकी वीडियो भी मैं आपको बीच लाकर दखाऊंगा वो पूरी वीडियो भी देखो उसमें आपको पूरी नॉलज मिल जाएगी समी लगजेगी कैसे बंदा है कैसे मला अपने आप आप आटमेटिक मशीने है इसमें रोल लगा देना है बागी मशीनोँ जो पहले मेकेनिकल उसमें इसटमने इसटोम नहीं होता था उसमें नहीं होता है. अभी मेरा उसमें वाइबरेटर सिस्टम लगा हुआ है वो पूरा लेटस टेकनोलोजी है उसमें लेटस टेकनोलोजी वरी आपको मशीन मिलेगी उसमें जो डाई भी है डाई भी बड़ी है क्वाल्टी का जो है वो मिलेगा आपको डाई जो है उसका एक डाई भी मिलेगा पर दो डाई बन जाती है। उसकी कोई दिक्कत नहीं है। उसकी कोई दिक्कत नहीं है। बाकी मेरा अजीनर जाएगा उसका थोड़ा चार्ज रहता है। वो आपको जाके महाँ पे मशीन चलाने का पूरा ट्रेनिंग, मशीन कैसे चलेगा, वायर कैसे लगनी है, जो भी है, उस सारा को चलाने का आपको दो-चार दिन रुक के वहाँ आपको सखलाई देगा, और इसको कैसे पूरा इसमें हेड बनेगा, कैसे चुड़ी डलेगी, त सरे हमारे एन 24 के लगते हैं कुछ उसमें क्रंक जो है कुछ और पार्ट हैं कुछ एन 8 के लगते हैं नाहिन के लगते हैं उसमें जो वुश लगते हैं फासवस ब्राउंच के लगते हैं आम लोग जो है गंज मेंडल के लगा जेते हैं उसकी लाइफ नहीं होती हमारी मिशीन क लाइफ जादी रहेगी, दस साल मशीन चलेगी, पार्ट में गिस्ता जल्दी, कभी भी आपको मशीन की प्रावलम आए, कुछ भी होए, एक साल ग्रंटी है, एक साल के बाद भी कभी दो साल, चार साल में कभी भी प्रावलम आती, प्रावलम आपकी सॉल्व कर देता है, और हर जगा है, आलोवर इंडिया में इसका जो रॉम टील है, रॉम टील आलोवर इंडिया में इसका मिल जाता है, हमारे हर च्छार में डिस्टिबूटर है, वहाँ से जब मिशीन लोगे हम बता देते हैं पर बाद में कि आप कहां से रामटियल लेना है मारा इंचीनर आएगा सारा कोछ बता देगा इसमें वायर जो है डबल हब वायर लागती है इसमें जो डिपसंश कुर्ई होता है डबल एचबी का मल होता है एचबी जो वायर नेल में लगती है वो ही वायर होती है उसको थोड़ा हीट की जा होता है वो डबल एचबी हो जाती है उसको फर्नस में हीट करके वायर उसका डामटील मिल जाता है वो जो वायर इसका बनाने वाली मशीन है वो भी मारे पास होती है आपने वाइड रा मशीन होती है उसमें जो भी साइज का बाहर बनाना चाते हो वो भी मारे पास मिल जाती है उसमें फर्नस भी मिल जाती है हर चीज मिल जाती है और इसमें जो मशीन है ये सिक्र्यू प्रन वाली मशीन है इसमें जैसा डाई लगाओगे वैसा ही जैसे ये हैड है जिपसन स्क्रिव वाला ऐसा माइनस वाला हैड भी बना सकते हो ऐसा ऐसा इसमें एक स्लोटिंग मशीन और लगेगी उसमें ऐसा माइनस वाला भी हैड बना सकते हो चूड़ी ऐसे वाली भी डाल सकते हो Machine screw भी मना सकते है इसमें gypsyn screw, machine screw और भी जिस टाइब का बनाना चाओ और भी मन जाते है ऐसा जह बड़ा machine लेना थी ये वाले हैसे screw भी मन जाते है येवाला screw है half thread हो भी भी बना सकते हो full thread हो जैसा कोई और भी कै Lewis पॉल है कैसी type का जैसा ये वाला ऐसे वाला हैड भी बना सकते हो, ऐसी थ्रेड भी डाल सकते हो, किसी टैब का भी बना सकते हो और इसी मशीन में जो जो जिफ्सन सक्रूव वाली जे मशीन है, इसी में रिबट भी बना सकते हो जो yapıyor रिबट आदी ही इंची लंबी है, एक इंची लंबी है, दो सूस्थ लंबी है, जितनी ही लंबी, 5 मेंव, 10 में, 15 में, 20, 50 में लंबी, कोई भी रिबट भी हुआ, रिबट भी इसी मेशीन में बन सकती है, ये मल्टपर्परपेश मेशीन है, इसमें सकरिव जा और मशीन सकरिव कुछ भी बणा सकते हूं डाई चेंज गारगे कुछ हावा टाइप का इसमें बन सकता है बला ज़रूरी निपर जिफिन सकरिव बनाना और भी electro बन जाता है बाकि इसका raw material जो भी पे बता दिया आपको बाकी इसमें profit की में बात करना है इसमें profit जो है जैसे इसकी wire है वो 60 रपे किलो जिफसें से क्रिव की मिल जती है 60-65 last मिल जती है डबल ही भी वायर जो है वो आपने wire ले लिया इसके पर 2-3 रपे कर्चा आएगा बनाने का इसका जो भी इसका है तो दो-तन रपे कर्लो का चार रपे कर्लो का खर्चा आगया जैसे 65 वी वायर मानलो 60 रपे है पेंट रपे वायर है दो-तन रपे कर्चा आगया 70 रपे कर्लो आपको ये बन गया आपका रेडी हो गया 70 रपे कर्लो का ये जो सुक्रियू है कम से कम भी ये जहे आप इसको थोक के बाउमें वेचोगे, बोरी में पूरा, बोरी पुरी 50 किलो का जो बरके, किसी ने एक टन लेना है, 50 किलो लेना है, 100 किलो लेना है, 200 किलो लेना है, तो जहें कम 500 किलो बेख जाता है, इसमें profit अच्छा खासा है 70 पाय तक आपका रैडी होगे ना 500 रुपाय कलो तक बेख जाता है जेकर जेई स्क्रीव आप packet में इसको pack करके फिर sale करोगे फिर जे तकरीव ने 170 रुपाय कलो बेख जाता है packet जो है गते का box लेके उसमें packing करके इसको बेचोगे ते यह और भी profit अच्छा खासा मिल जाता है यह अच्छा खासा बीजनस है आप कोई भी आदमी जो है मैरी जो वीडियो है आगे आगे जो WhatsApp है आपका कोई भी उसमें ग्रूप है उसमें आगे आगे इसको share करते रहा करो क्योंकि किसी आदमी को कोई जरूरत होएगी तो उसका काम होजएगा क्योंकि उसको कोई जोग आदमी विला है उसने बेरोजगार है जाँ उसने कोई नया भीजने चुरू करना है उसको उसकी knowledge मिल जागी आगे कहीं ग्रूप है आपके पास उसमें share कर दा करो share करोगे हमारे channel को subscribe करो और आगे भी लोगों को बोलो कि subscribe करें subscribe होएगा like करोगे तो आपको हमारे इस channel में जो भी video upload होती रहती है आप उसकी knowledge जो है आपको मिलती रहेगी पूरी जो है पाकी इसका जो बेचने का है बेचने का भी इसके wholesaler होते है हमारे पास भी बहुत सारे wholesaler होते है कई माम को भी wholesaler बोलते रहते हैं माल कहां से मिलेगा ये मिलेगा फिर हमने हमारे से जो machine लिया होता है जिसने हम wholesaler भी बता देते हैं कि वहां से मिल जागा वो भी हम परवाइड कर देते हैं कि गोलतेलर बला कोसी एरिये का जो होता है वहाँ वो सप्लाई जो मशीन लेगा वो बना के इसको सप्लाई भी कर सकते हैं बहुत बड़ी है बीजनस है अच्छा खासा प्रॉफट इसमें आप लगा के इसमें बहुत कम अभी ये लगे हुए है जूनट कम लगे इडिया में बहुत सारे भी आप कहीं भी हो किसी स्टेट में हो वहाँ से आप हमारे यूटूब में जो उसका वीडियो है इसके नीचे नमबर दियो हैंगे उसमें जाके वाटसाप में मैसेग करो और आपको पूरी नौलेज देदेंगे आप वहाँ से ही आपको आउनलाइन बुकिंग करा सकते हो आप इसका बुकिंग राओं 15-20 दिन में मिशीन रेडी हो जाता है रेडी होके हम उसमें आपके घर तक डिलिवरी कर देते हैं उसका जो ट्रांसवोर्ड का जी एस्टी लग होता है वह आप उसका पूरा पेमर करोगे हम वहां तक मिशीन पच्वा देते हैं मशीन पहुंच जएगी अची पर अची कंपणी है आप उसमें अडवांस जबाग राओ और बुकिंग कराओ मशीन की जिन्नी जल्दी कराओगे पहले आपका नंबर आएगा पहले आप बिजनेस स्टार्ट कर लोगे जल्दी आपका प्रॉफट अच्छा कासा आपको आन उमारे यूट्यूब चैनल से आपको बहुत बहुत धन्याबाद हमारी वीडियो को लाइक शेर सब्सक्राइब करो बहुत बहुत धन्याबाद आपका थेंक्यू दोस्तो आपको इस बिजनेस से जुड़ी कोई भी इंप्रमेशन चाहिए तो आपको अमसे कमेंट करके भी पूल सकते हैं दोस्तो इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हूँ कि आपके वीडियो जुरू पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नहने बिजनेस आडियेस कूचे सबसे पहले आपके पास